शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN News को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। जॉइंट एक्शन कमेटी के अध्यक्ष प्रल्हाद अग्रवाल हमेशा ही लॉजिस्टिक कंपनी और ट्रक ओनर्स की मदद के लिए आगे आ रहे हैं, फिर चाहे वो महामारी का समय हो या लॉकडाउन जैसी कठिन परिस्थिति। इस कार्य में भी भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा और शिवाजी वाहन चालक एंड चालक एसोसिएशन, जो कि लॉजिस्टिक कंपनियों के हित में काम करने के लिए जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ जुड़ी है। इनका उद्देश्य है देश को भ्रष्टाचार से मुक्त कराना, जिसके लिए प्रल्हाद अग्रवाल ने कहा कि कोई भी उन्हें बेझिझक संपर्क कर सकता है और अपनी परेशानी जाहिर कर सकता है, वो हमेशा मदद के लिए आगे रहेंगे। लॉकडाउन के मद्देनजर लॉजिस्टिक कंपनी और ट्रक ओनर्स के बुरे हाल हो रहे हैं। महामार्ग पर जब भी कोई ट्रक या गाड़ी से सामान का लाना ले जाना किया जाता है, तब चेक पोस्ट पर पुलिस कर्मी इन ट्रक चालकों की जांच कर पैसे वसूलने की कोशिश करते हैं, जिससे इन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसी भ्रष्टाचार को रोकने की मांग हमेशा जॉइंट एक्शन कमेटी के अध्यक्ष प्रल्हाद अग्रवाल करते आए हैं। कमेटी के साथ इस कार्य के लिए भाईचारा राजमार्ग परिवहन सेवा के संस्थापक नरेंद्र मिश्रा और शिवाजी महाराज चालक के अंकुर अग्रवाल भी लॉजिस्टिक कंपनी और ट्रक ओनर के मदद के लिए आगे आए हैं। इन सभी का उद्देश्य देश को भ्रष्टाचार से मुक्त कराना है। ट्रक ड्राइवरों की भावना को सामने रखते हुए प्रल्हाद अग्रवाल ने कहा कि इस भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई शुरू है। हालांकि सभी के लिए एक प्रकार का कानून और एक प्रकार का दंड होना चाहिए। जो भी कानून बने वो ट्रांसपोर्ट और आरटीओ दोनों पर लागू होने चाहिए। लॉजिस्टिक यह देश का दूसरा सबसे बड़ा वर्ग है। लॉजिस्टिक जो आर्थिक विकास में सहायता करता है, इसलिए मुश्किल समय में सरकार ने इन कर्मचारियों की सहायता करनी चाहिए। प्रल्हाद अग्रवाल ने कहा, मैं अपने इतने सालों का अनुभव आपके साथ साझा करने के लिए तैयार हूँ। यदि आपको किसी भी तरह की दिक्कत आती है तो आप मुझे खुल के संपर्क कर सकते हैं।
मैं लॉजिस्टिक कंपनियों के लिए, ट्रक ओनर्स के लिए, ड्राइवर भाइयों के लिए और जो लॉजिस्टिक में जुड़े हुए मजदूर भाई हैं, लॉजिस्टिक से जुड़ा हुआ कोई भी आदमी है उसके लिए काम करना चाहता हूँ और उसके लिए हेल्प करने वाले किसी की भी सहायता करने के लिए मैं अपने आप को तैयार किए हुए हूँ। तो दो संस्थाएं मेरे साथ जुड़ी हैं, एक भाईचारा बी आर पी एस और दूसरा शिवाजी चालक। ये दो संस्थाएं मेरे साथ जुड़ी हैं और जो मेरे सहयोग से देश में जो गलत हो रहा है और उनके खुद अपने नियम हैं कि भाई ऐसा होना चाहिए। एक का नियम है कि एक ही दंड होना चाहिए क्योंकि भारत एक है तो एक ही दंड होना चाहिए, एक ही वो होना चाहिए। दूसरे का ये है कि करप्शन मुक्त या उस मुक्त वो होना चाहिए, तो मैं उनको सहयोग देना चाहता हूँ। और इसी तरह का कोई भी आदमी जो इस संस्थाओं के बारे में चाहता है या लॉजिस्टिक के बारे में चाहता है तो वो मेरे से खुल के मिल सकता है। मैं मेरे जो 50-55 साल का अनुभव है, उस अनुभव से मैं उनकी सहायता करने के लिए तैयार हूँ, जिससे हमारा देश और हमारी ये इंडस्ट्री समृद्ध हो, जिसको अच्छी नज़र से सब लोग देखें। और जो सरकारी भाई हमको अभी तकलीफ़ देते हैं बॉर्डर पे, सिटी में, वो हमको दूसरों की तरह अच्छा दर्जा दे, ये मेरा सोच है। इस सोच को आगे लाने में मैं पूरे भारतीय लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो मेरी सहायता करें, मेरे को अपना साथी बनाएं और मेरे अनुभव का फ़ायदा उठाएं। और जो गलत हो रहा है और जो अभी इस लॉकडाउन के टाइम या ये महामारी के टाइम में जो ज़रूरत से ज़्यादा गया, अभी सही मौका आया है कि अगर सरकार इसमें इस इस लाइन में थोड़ा सा भी सहयोग देगी तो जो गलत हो रहा है वो बंद हो सकता है। मीडिया वालों से खास मेरी मीडिया वालों से और ये न्यूज़पेपर वालों से मेरी ये है कि वो सच को छापें और इसमें फुल्ली सहयोग दें कि इसमें जितना भी गलत हो रहा है वो रुक सके। यही मेरा कहना है, यही मेरी सोच है और इसको मेरे को हर हाल में आगे ले जाना है और मेरी आवाज़ प्राइम मिनिस्टर तक पहुँचे, जिससे कि वो भी सोचें कि ये इंडस्ट्रीज़ कोई छोटी इंडस्ट्रीज़ नहीं है, बहुत बड़ी इंडस्ट्रीज है। और इस इंडस्ट्रीज़ के लिए भी अगर ये इंडस्ट्री ज़िंदा रहेगी तो लोगों का माल इधर से उधर जाएगा, लोगों का अच्छा काम होगा, तो उनको भी उनको भी इस पर रहम नज़र रखनी चाहिए। जय हिंद, जय भारत।
Corona महामारी ने सभी वर्ग को असहाय कर दिया है। इसका असर गरीब वर्ग पर ही ज्यादा देखा जा रहा है, जिसमें दिहाड़ी मजदूर, ट्रक चालक, रोज काम कर गुजर बसर करने वाले लोग शामिल हैं। इनकी मदद के लिए कोई ना कोई संस्था आगे आ रही है, लेकिन एक सही कानून बनाकर और सही राहत कार्य योजना बनाकर इसे अमल में लाने की जरूरत है। INBCN News के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।